हेलो फ्रेंड, आज एक बार फिर आप लोग के लिए ओम शांति संगम ओम प्राइवेट लिमिटेड आप लोग के लिए आदमपुर में, जो कि दानापुर और ये सगुना मोड़ से रास्ता जो करता है आदमपुर के लिए, आज वहाँ पे एक बहुत खूबसूरत प्राइम लोकेशन पे प्लॉट लेकर के आया है, जो आप सामने देख रहे हैं, कुछ लोग आए हुए हैं प्लॉट को देखने के लिए। प्राइम लोकेशन पे प्लॉट है और पूरा का पूरा बाउंड्री किया हुआ प्लॉट है। इसका फ्रंट की बात करें तो फ्रंट आपको तकरीबन मिल जाएगा इस पर चौवालीस फीट और डीप की जहाँ तक बात करते हैं, आपको दिखा देते हैं अंदर गेट से अंदर कि डीप आपको मिल जाएगा 45 फीट का। पूरा का पूरा प्लॉट आपका बाउंड्री किया हुआ है, बहुत खूबसूरत है, बाउंड्री किया हुआ है। और ये आप अपना ये रास्ता रखे हुए हैं गाड़ी पार्किंग करने के लिए, सारा कुछ के लिए। और बहुत प्राइम लोकेशन पे ये प्लॉट है, जो कि आपका एक चीज़ और इस प्लॉट का खासियत बता दें कि बगल में जो आप सामने देख रहे हैं ना, एक बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी जो आर आर जो बिल्डर्स है आपके सामने ही है, बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी है। और यहाँ पे प्लॉट दे रखे हैं। ये जो रास्ता आप देख रहे हैं तकरीबन ये 16 फीट का रास्ता है, इस प्लॉट पे आया हुआ है। और इसका जो मेन रोड बनेगा यही आपका रास्ता बनेगा, जो आपको दिखा देते हैं, कवर करने का कोशिश करेंगे इसमें हम, आप देख लीजिए। यही रास्ता जाएगा, फिर आगे से जा कर के टर्न हो जाएगा लेफ़्ट, फिर जा कर के राइट, और सामने जा कर को जो मसाला वाला रखा हुआ है जहाँ पे मसाला बनता है, वहीं पे आपका मेन रोड है। और एक बार आपको फिर कवर कर देते हैं, देख लीजिए ये प्रॉपर रास्ता जाएगा इस प्लॉट पे। बहुत खूबसूरत लोकेशन पे प्लॉट है और बहुत अच्छा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का भी काम चल रहा है। हर कोई अपना अपना कंस्ट्रक्शन अपने मकान बना रहे हैं। और ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप हमारे चैनल पे आकर के देख सकते हैं। आइए, नंबर उस पे है डाला हुआ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप हमें कॉल कीजिए ताकि इससे मोर डिटेल्स हम आपको दे सकें। फ्रंट की एक बार और आपको चर्चा कर दें इस वीडियो में कि फ्रंट जो होगा 44 फीट का फ्रंट होगा, डीप इसका 45 फीट जाएगा और बाउंड्री किया हुआ है। और एक चीज़ और बता दें कि वो जो सामने मकान आप देख रहे हैं ना, तो ये जो बांस है ना, ये बांस से और ये इस जगह से 12 फीट का रास्ता उस सामने गया हुआ है। कल के डेट में अगर उस साइड भी आप जाना चाहते हैं तो ये रास्ता से आप निकल सकते हैं। और कंस्ट्रक्शन की बात करें तो यहाँ पर ऑल ओवर पूरा कंस्ट्रक्शन का काम ज़ोर शोर से चल रहा है। आप देख सकते हैं पूरा वीडियो में कि कंस्ट्रक्शन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। तो आप हमारे चैनल पे वो पटना के हर एक लोकेशन पे आपको वीडियो मिल जाएगा, हर एक जगह का प्लॉट मिल जाएगा। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि आप लोग के लिए अच्छे अच्छे प्लॉट और अच्छे अच्छे लोकेशन पे हम सर्च करके आप लोग के लिए आते रहें। मोर डिटेल्स के लिए आपको हमारे ऑफिस सगुना मोड़ पे क्यूरियस हॉस्पिटल के पास ओम शांति संगम ओम में कांटेक्ट करना होगा ताकि इस प्लॉट का हम आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे सके। बाकी अगर और भी डिटेल्स चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप वहां से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और इस एरिया का जहां पे भी हम खड़े इसका गूगल मैप का लोकेशन हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहां से आप सर्च कर सकते हैं कि प्लॉट है कहाँ पे। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के साथ। Thank you guys.